अरे पॉलिटीशन्स ने ऐसे वाइबल की वर्सिस को इस्तिमाल किया महान बनें गये हो महान बनेंगे नहीं महातमा गांदी जी और भी बड़े-बड़े पॉलिटी Table की वर्सिस को उनने लिया कि येशु मुसे ने कहा है, किसने कहा है ऐसा कि एक गाल पर थपड़ मारो दूसरा आगे, किसी ने भी कहा, जीजस के इलावा दोस्तों जैसा कि आप सभी जानती होंगे कि तीन-चार दिन पहले, मैंने आपको अपने इस चैनल पर एक वीडियो क्लिप दिखाई थी, जिसमें कॉंग्रेस के नेता राहुल गांदी सासंद में प्रभु येशु के वचन को सबको सुना रहे थे, जो कि मती 5 की 49 का वचन थ कि अगर कोई तुमारी एक गाल पर थपड मारे तो अपना दूसरा गाल भी आगे कर दो, जो कि प्रभु येशु मसी ने कहा था, और दोस्तों ये वीडियो प्लिप शोचल मेडिया पर काफी ज्यादा बाइरल भी हुई थी, जहां तक कि हमारे इंस्टा अकाउंट पर भी इसको चार मिलें से जाना लोगों ने देखा, और प्रभु येशु मसी का ये वचन सुना, लेकिन दोस्तों, अब आज कि इस वीडियो में आपको अपोसल अंकुर नुरला जी ने इसको लेकर क्या कहा है, उसके बारे में बताने जा रहा हूं, जो कि उन्होंने आज की में कहा है, तो आएए दोस्तों हम जानते हैं कि परमेशर के दास अपोसल अंकुर नुरला जी ने क्या कहा है, इसको लेकर जीजस ने कहा, कोई तरह एक गाल पर धपड़ मारे क्या कर ले, दूसरा गाल, अरे पॉलिटीशन्स ने, ऐसे बाइबल की वर्सिस को इस्तिमाल कि महान बन गए वो, बने के नहीं? महात्मा गांदी जी और भी बड़े-बड़े पॉलिटीशन्स ने कहा है, कि इस ने कहा है, कि एक काल पर धपड़ मारे, दूसरा आगे, किसी ने नहीं कहा, जीजस के इलावा, आप भी मैं जानों कि बड़े-बड़े पॉलिटीशन्स ने यूज करके इतने महान बन गए, कि आज आप दुनिया के जिस मर्जी कोने में चले जाओ, महात्मा गांदी जी की मूर्ती आपको वहां मिलेगी, आप लंडन चले जाओ, आप दुनिया के किसी देश में चले जाओ, महात्मा गांदी को सब लोग जानते हैं, बाइबल की ए इमेजिन करके देखो कितने ग्रेटनेस कितने बड़े लेवल तक आप लोग जा सकते हैं क्योंकि आपके पास परमेश्रों का जीवित बचन है हालेलुया तो दोस्तों आपको यह वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं परमेश्रों आप सभी को आशिश दे